दोस्तों, अगर मैं आपको कुछ नंबर्स दूँ और मैं बोलता हूँ कि अगर आपको इसका सम करना है और मैं आपको दो ऑप्शंस देता हूँ, या तो आप एक नोटपैड उठाएँ और पेन उठाएँ, दूसरा ऑप्शन है Excel. तो ज़ाहिर सी बात है कि आप Excel ही यूज़ करेंगे दो रीजंस की वजह से। पहला रीज़न आपको पता है कि Excel में कैलकुलेशन बहुत ईजी है। दूसरा रीज़न, अगर आप कोई भी एक नंबर चेंज करते हैं तो जो नीचे आपने Excel में सम किया है वो ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा, जो नोटपैड पे चेंज नहीं होगा। इस वीडियो के अंदर मैं इस Excel की सेकंड प्रॉपर्टी के बारे में ही बात करने वाला हूं बहुत इन डेप्थ। तो अगर आप बहुत बेसिक Excel user हैं या बहुत एडवांस Excel user हैं, इस फीचर को जानने के बाद आप Excel का कोई भी एडवांस्ड फंक्शन इजीली यूज कर पाएंगे, क्योंकि ये किसी भी एक एडवांस फंक्शन की बैकबोन है। मैं हूं Lokesh Lalwani, Microsoft certified corporate trainer, और आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने इस चैनल में learn with Lokesh Lalwani. तो दोस्तों, सबसे पहले मैं बात करता हूं relative Reference की। ये जो सारी चीजें मैं बात करने वाला हूं इनको हम बोलते हैं रेफरेंसेस, और तीन तरह की मेजर रेफरेंसेस होती हैं, जैसे कि आप इन शीट्स के नाम ऑलरेडी देख सकते हैं, relative reference, absolute reference and mixed reference. तो दोस्तों, relative Reference क्या होता है? देखिए, यहां पर हमारे पास कुछ डेटा गिवन है और सेल्स प्राइस मेंशन्ड है उस प्रोडक्ट का और परचेज प्राइस भी मेंशन्ड है। तो मान लीजिए मैंने क्या खोया क्या पाया, प्रॉफिट या लॉस अगर मुझे निकालना है तो जाहिर सी बात है कि मुझे सेल्स में से परचेज को माइनस करना पड़ेगा, जो कि मैं लिखूंगा इक्वल टू और सेल्स प्राइस वाला सेल माइनस परचेज प्राइस वाला सेल। जैसे ही मैं एंटर प्रेस करता हूं तो आप देखेंगे मेरे पास रिजल्ट आ गया। अब देखिए, ये मुझे हर एक सेल के लिए करने की जरूरत नहीं है। इसके लिए मैं बहुत सिंपली क्या करूंगा, मैं इसको कॉपी पेस्ट करूंगा। और कॉपी पेस्ट करने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है, राइट बॉटम कॉर्नर पे डबल क्लिक करना। लेकिन पहले मैं एक सेल को कॉपी पेस्ट करता हूं। मैंने प्रेस किया कंट्रोल सी, कॉपी किया, नीचे वाले सेल पे क्लिक किया और कंट्रोल वी कर दिया। तो आप देखेंगे डिफरेंस देखते हैं। सबसे पहले वाले सेल में अभी रेफरेंस दिखा रहा है ई फोर, जो कि ये वाला सेल है sales price, minus D four जो कि परचेज प्राइस है। जैसे ही हम इसको नीचे कॉपी पेस्ट करते हैं तो ये चेंज होकर E five minus D five automatically हो जाता है। इसी को हम बोलते हैं relative Reference, और यही Excel की ब्यूटी है कि ऑटोमेटिकली वो रेफरेंसेस को चेंज करता है, और इस चेंज की वजह से ही हमारे पास ये सारे आंसर आते हैं। जैसे ही मैं राइट बॉटम कॉर्नर पे जब ये प्लस साइन आता है तो जैसे ही मैं डबल क्लिक करता हूं तो आप देखेंगे नीचे तक ये कॉपी पेस्ट हो गया। तो आप देख रहे हैं जो नेगेटिव्स में आया वो लॉस आ रहा है, पॉजिटिव में ऑब्वियसली प्रॉफिट आ रहा है। तो ये तो बाय डिफॉल्ट होता है, इसमें हमें कुछ मैनुअली करने की जरूरत नहीं पड़ती।
अब मैं चलता हूँ नेक्स्ट वर्कशीट पे, जहाँ पे आपको कमाल दिखेगा। नेक्स्ट वर्कशीट में क्या है कि ये कुछ हम लोगों ने सेल्स का डेटा हमारे पास है और ग्रॉस सेल्स मेंशन्ड है, इसके ऊपर अभी जीएसटी लगना है और जीएसटी का स्टैंडर्ड जो है वो है फाइव परसेंट का। और दोस्तों आपको पता है कि ये जो परसेंटेज है बहुत फ्लक्चुएट होती है, अभी रिसेंटली भी ये जीएसटी परसेंटेज चेंज हुई थी कुछ प्रोडक्ट्स के ऊपर, तो इसलिए हमने इस सेल में रखी है। पर्पस ये है कि फ्यूचर में अगर चेंज होती है और मैं यहाँ पर चेंज करूँ तो जितना भी ये जीएसटी अमाउंट है वो ऑटोमेटिकली वो परसेंटेज पे अप्लाई हो जाए और वो करेक्ट वैल्यू हमें मिल जाए। तो अगर मैं Excel की डिफ़ॉल्ट प्रॉपर्टी जो कि relative Reference है, जिसमें रेफरेंस ऑटोमेटिकली चेंज होती है, रिलेटिवली चेंज होती है, अगर मैं वो करता हूं तो यहां पे प्रॉब्लम होगी। जैसे मैं आपको करके दिखाता हूं, इक्वल टू और ग्रॉस सेल्स, करेक्ट, इसको हम कर देंगे मल्टीप्लाई, जो कि एक स्टार वाला साइन होता है जिसको हम एस्ट्रिक्स भी बोलते हैं। उसके साथ मैं फाइव परसेंट वाले सेल पे जो कि है हमारा आई थ्री, उस पर मैं क्लिक कर देता हूं। जैसे ही मैं एंटर करता हूं तो मेरे पास ये जीएसटी अमाउंट ऑटोमेटिकली आ जाएगा विच इज़ 800। और आप देख रहे हैं यहाँ पे टोटल अपने आप हो रहा है क्योंकि फॉर्मूला लगा हुआ है। अब प्रॉब्लम ये है कि अभी अगर आप देखें तो ये मल्टीप्लिकेशन है H5 और I3 के बीच में, और क्योंकि Excel जैसे कि हमने पिछली वर्कशीट में देखा एक relative Reference पे काम करता है, तो जैसे ही मैं इसको कॉपी पेस्ट नीचे करता हूं तो देखिए ये आ गई हमारे पास एरर। एरर क्यों आई? क्योंकि अब ये मल्टीप्लाई कर रहा है एक वैल्यू को जो कि H5 तो H6 बन गया, सिमिलरली I3 भी I4 बन गया जो कि एक टेक्स्ट वाला सेल है, और इसी वजह से यहाँ पर एरर आ गई क्योंकि आप 3750 को टेक्स्ट से मल्टीप्लाई कर रहे हैं जिसका मतलब कुछ भी नहीं निकलता। तो Excel भी हमें वही इंडिकेट कर रहा है कि एक एरर है। तो यहाँ पर देखिए प्रॉब्लम है। अब इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने के लिए, क्योंकि अब हमें हर एक सेल के लिए चाहिए, तो हम बेटर क्या करेंगे कि कुछ ऐसा होना चाहिए कि जब हम इस सेल को नीचे कॉपी पेस्ट करें दोस्तों, तो ये जो H5 वाला सेल है ये तो नीचे चेंज होता रहे, तभी हम बाकी की ग्रॉस सेल से मल्टीप्लाई करेंगे, लेकिन ये जो I3 cell है ये I3 ही हमेशा रहे ताकि वो 5% से ही मल्टीप्लाई करता रहे। आशा करता हूं आप मेरे से बिल्कुल सहमत होंगे। तो इसके लिए Excel ये बोलता है कि अगर आपको किसी भी एक cell reference को फ्रीज करना है ताकि जब भी अभी आप कॉपी पेस्ट करें तो वो चेंज ना हो, तो Excel ये बोलता है कि आप उसमें $ साइन लगा दोगे तो मैं फ्रीज कर दूंगा। मतलब अगर मैं यहां पर क्लिक करता हूं और मैं यहां पर एक $ साइन लगाता हूं आई से पहले, आई मतलब हमारा हो गया कॉलम, और एक $ साइन लगाता हूं रो से पहले जो कि है थ्री, उससे पहले मैंने $ साइन लगा दिया।
तो आप देखेंगे कि देखने में ये है डॉलर आई डॉलर थ्री, पहले ये था सिर्फ आई थ्री। अब मैं प्रेस करता हूँ एंटर, जो कि यहाँ पे तो कोई फ़र्क नहीं दिखेगा, लेकिन जैसे ही मैं इसको एक सेल नीचे ड्रैग करता हूँ, मतलब कॉपी पेस्ट करता हूँ, तो आप देख रहे हैं अब मेरा रिजल्ट आ गया। और मैं आपको F2 करके दिखाता हूँ, अब आप देखेंगे तो ये बिल्कुल करेक्ट मल्टीप्लाई कर रहा है, क्योंकि इसने इसको फ्रीज कर दिया है, मतलब इसको एब्सोल्यूट कर दिया है। पहले रिलेटिवली चेंज हो रहा था, अब ये वाला cell reference आप इस सेल को कहीं भी कॉपी पेस्ट करेंगे तो ये रेफरेंस चेंज नहीं होगी, जिसकी वजह से अगर मैं यहाँ पर डबल क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे मेरे पास सारे रिजल्ट भी बिल्कुल एक्यूरेट आते हैं। तो ये पर्पस था absolute reference का, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अब थोड़ा सा एक नेक्स्ट लेवल पे चलते हैं, जो कि थोड़ा सा एडवांस लेवल है, जिसको हम बोलते हैं mixed cell reference. Mix cell reference में आप देखेंगे कि एक बार में हम सैकड़ों सेल्स का आउटपुट लेकर आएँगे, जो कि दोनों तरफ काम कर रहा है। देखिए बहुत इंटरेस्टिंग है, यहाँ पर हमारे पास कुछ सेल्स पर्सन्स मेंशन है और उनकी जो टारगेट कंपनी ने दिया है, हर एक सेल्स पर्सन को जो टारगेट दिया है वो मेंशन है। अब इनको ये जो सेल्स टारगेट है अगले छः महीने के अंदर अचीव करना है, और यहाँ पर ये परसेंटेजेस मेंशन है कि किस मंथ में कितना परसेंट उनको ये इस टारगेट को अचीव करना है, क्योंकि जो भी वो प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं उनकी मार्केट मंथ वाइज वेरी करती है, तो इसलिए परसेंटेज डिफरेंट है और उसके हिसाब से इनको ये अचीव करना है। और ये मुझे हर एक सेल्स पर्सन का निकालना है। तो आप देखेंगे ये टेबल बहुत कॉम्प्लेक्स है, क्योंकि जब जो भी अभी तक हम लोगों ने समझा है उस केस में हम किसी एक कॉलम का ही एक बार में निकाल पाएँगे। लेकिन अब हम क्या करते हैं, जैसे कि मैं लिखता हूं इक्वल टू, और ये जो पहला टारगेट है इसको मैं मल्टीप्लाई कर देता हूं, वही जो हम एस्ट्रिक्स यूज कर रहे थे, उसके बाद 12%, करेक्ट। अब जैसा कि हम लोगों ने पहले डिस्कस किया, जो हमारा जीएसटी वाला एग्जाम्पल था जहां पर ये 5% था, उसके हिसाब से मुझे इसको कंप्लीटली फ्रीज कर देना चाहिए। तो जैसे अगर मैं कंप्लीटली फ्रीज कर देता हूं तो आप देखेंगे मेरे पास ये आंसर आ जाएगा। और अच्छी बात यह है कि जब मैं इसको नीचे कॉपी पेस्ट करूंगा तो मेरे पास सारे आंसर भी आ जाएंगे। लेकिन सिर्फ नीचे कॉपी पेस्ट करना इस एक्सरसाइज का काम नहीं है, हमें इसको राइट में भी कॉपी पेस्ट करना है। मतलब फॉर्मूला हमें एक ही बार में लगाना है और राइट में कॉपी पेस्ट करें तो भी रिजल्ट आना चाहिए। तो देखिए दोस्तों, रिजल्ट तो आ रहा है, लेकिन अगर आप देखेंगे तो एक कैलकुलेशन गलत है, क्योंकि अब ये क्या कर रहा है, जनवरी का जो टारगेट है उसको 12% से मल्टीप्लाई कर रहा है। क्यों? क्योंकि आपने देखा कि ये जो सेल है हमारा जो कि है B6, इसको हमने फ्रीज नहीं किया था। तो जो सबसे पहला रूल हम लोगों ने डिस्कस किया था relative Reference, उसी के मुताबिक जैसे ही हम इसको आगे की तरफ कॉपी पेस्ट करेंगे तो B6 चेंज होके C6 बन जाएगा, तो वो जनवरी का टारगेट उठा लेगा। हालांकि ये C4 चेंज नहीं होगा, तो टेक्निकली ये दोनों ही गलत हैं, क्योंकि यहाँ पर इस सेल में इसको 8% को B6 से ही मल्टीप्लाई करना चाहिए।
तो इसको धीरे धीरे हम लोग समझते हैं। तो सबसे पहले मैं इसको पूरे को ही डिलीट कर देता हूँ ताकि हम धीरे से समझें, आसानी से समझें। सबसे पहले मैं सिलेक्शन देता हूँ जो पहला टारगेट है इसको, मल्टीप्लाई बाय ये जो 12 परसेंट है इसको। अब मैं प्रेस करता हूँ एंटर, तो मेरा आंसर आ गया। सबसे पहले मैं इसको कॉपी पेस्ट करता हूँ नीचे और समझते हैं कि क्या प्रॉब्लम आती है, उसके बाद हम सॉल्यूशन की बात करेंगे। तो प्रॉब्लम आप देख रहे हैं, ये जो हमने जीएसटी में डिस्कस किया था वही प्रॉब्लम है। तो अगर आप इसको ध्यान से समझें, चेंज क्या हुआ है और चेंज क्या हमें नहीं करना है उस पर हम लोग फोकस करते हैं। पहला जो सेल है उसमें हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं सेल बी सिक्स को सी फोर से, जो कि बिल्कुल करेक्ट रिजल्ट दे रहा है। अब जैसे ही हम इसको नीचे कॉपी पेस्ट कर रहे हैं तो जो बी सिक्स है वो तो हमारा बी सेवन में कन्वर्ट हो रहा है, जो कि बिल्कुल ठीक है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन साथ ही में जो हमारा सी फोर सेल है वो चेंज होके सी फाइव बन रहा है, जो कि एक प्रॉब्लम है। इसका मतलब अगर हम इसको थोड़ा सा तोड़ें तो सी फोर बन रहा है सी फाइव, जिसकी वजह से प्रॉब्लम आ रही है। और सी फोर और सी फाइव में डिफरेंस क्या है दोस्तों? सी तो बिल्कुल सेम है, फोर का फाइव हो रहा है, मतलब रो चेंज हो रही है, क्योंकि हम रो में कॉपी पेस्ट कर रहे हैं, कॉलम्स में कॉपी पेस्ट नहीं कर रहे हैं। तो इसका मतलब मुझे सी फोर को पूरे को $ साइन नहीं लगाना है, मुझे सिर्फ फोर से पहले $ साइन लगाना है, क्योंकि मुझे सिर्फ चाहता हूं कि फोर एज इट इज रहे फिलहाल, क्योंकि सी तो हमारा चेंज नहीं हो रहा था। तो देखिए अब अगर मैं इसको कॉपी करके नीचे की तरफ पेस्ट करता हूं तो आप देखेंगे अब मेरा रिजल्ट बिल्कुल ठीक आया है। और जैसे जैसे मैं कॉपी पेस्ट करता जाऊंगा तो आप देखते रहेंगे कि मेरा रिजल्ट बिल्कुल ठीक आता रहेगा। जैसे कि यहाँ पर हमारा जो टारगेट है इन एम्प्लॉय का, इसको 12% से ही मल्टीप्लाई कर रहा है, तो नीचे के लिए हमारा काम बिल्कुल ठीक हो गया है। अब फॉर द टाइमिंग मैं इसको डिलीट कर देता हूँ और जैसे ही मैं इसको राइट साइड में कॉपी पेस्ट करता हूँ तो आप देखते हैं कि यहाँ पर भी एक प्रॉब्लम आ गई। अब प्रॉब्लम क्या आई है कि ये जो सेल था हमारा B four, B six sorry, जो कि ये वाला सेल था, ये जैसे ही मैं अब आगे कॉपी पेस्ट करता हूं तो बी सिक्स खिसक के पहुंच जाता है सी सिक्स पे, तो वो एक प्रॉब्लम है। हालांकि जो हमारा सेल है यहाँ पर सी फोर ट्वेल्व परसेंट, ये खिसक के बन रहा है डी फोर, जो कि बिल्कुल ठीक है, ये परसेंटेज चेंज होनी चाहिए क्योंकि अब हम फरवरी की परसेंटेज देख रहे हैं, तो वो बिल्कुल ठीक है। तो प्रॉब्लम अब अगर हम नैरो डाउन करें तो सी फोर अगर डी फोर बन रहा है तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, मतलब ये वाला पार्ट जो है वो बिल्कुल ठीक है। जो हमें वर्किंग करनी है वो बी सिक्स पे करनी है। बी सिक्स जब हम कॉपी पेस्ट आगे कर रहे हैं तो सी सिक्स हो रहा है, जो कि गलत है। तो अगर आप सोचें ध्यान से, बी सिक्स चेंज होके सी सिक्स हो रहा है, जिसमें सिक्स जो कि रो नंबर है वो बिल्कुल सेम है, बी का सी नहीं होना चाहिए। इसका मतलब दोस्तों हमें क्या करना पड़ेगा, जिस पार्ट को फ्रीज करना होता है उससे पहले $ साइन लगता है, इसीलिए हम बी से पहले $ साइन लगाएंगे, सिक्स से पहले $ साइन नहीं लगाएंगे।
इस तरह की रेफरेंस को दोस्तों बोला जाता है mixed reference, क्योंकि हम रो और कॉलम में से दोनों में से किसी एक को फ्रीज कर रहे हैं, डॉलर लगा रहे हैं। तो अब मैं प्रेस करता हूं एंटर दोस्तों, और अब मैं इसको आगे कॉपी पेस्ट करता हूं तो आप देखते हैं कि मेरा आंसर बिल्कुल ठीक आ रहा है। मैं एक बार और आगे कॉपी पेस्ट करता हूं तो भी आप देखते हैं बिल्कुल ठीक आ रहा है। तो अब मैं इस सेल को सिलेक्शन देके नीचे तक पूरा कॉपी पेस्ट अगर करता हूं, बहुत बड़ी टेबल है तो मैं नीचे चला जाता हूं और मैं यहाँ पर पूरा पेस्ट कर देता हूं। तो आप देखते हैं कि एक ही बार में मेरे पास सारी की सारी वैल्यूज़ आ चुकी हैं। तो इसको हम बोलते हैं mixed reference. ये चीज़ एकदम समझ आनी थोड़ी सी मुश्किल होती है, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इस फाइल को डाउनलोड करिए, क्योंकि इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, और इस पर कुछ प्रैक्टिस करिए जितना हो सके। उसके बाद इन डॉलर साइंस को आप इजीली अपने काम में अप्लाई कर सकते हैं। जनरली ये dollar signs V lookup, lookup functionality में बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं, आपके बहुत काम आएंगे। और एक शॉर्टकट मैं यहाँ पे डिस्कस करना चाहता हूँ, वो शॉर्टकट होता है फंक्शन F4 की। फॉर एग्जाम्पल अगर मुझे मल्टीप्लाई करना है, जैसे मैं एब्सोल्यूट की अगर मैं बात करता हूँ तो मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। मैं लिखता हूँ इक्वल टू और हमारा जो ग्रॉस सेल थी वो मल्टीप्लाई बाय 5%। तो जैसे मैं मैनुअली यहाँ पर जाके डॉलर साइन लगा रहा था, अगर मैं फंक्शन के साथ F4 की प्रेस करूँगा तो आप देखते हैं, और मैं दोबारा प्रेस करता जा रहा हूँ, देखिए दोस्तों F4 F4 करके, तो आप देखते हैं डॉलर साइन चेंज होता रहता है। तो जब भी आपका ये मूविंग सिलेक्शन होता है और आप F4 की प्रेस करते हो तो डॉलर साइन ऑटोमेटिकली लगते चले जाते हैं। और इसकी खास बात यह है कि अभी हम सेम वर्कबुक में ही काम कर रहे हैं, हालांकि डिफरेंट वर्कशीट में, लेकिन आप कभी भी आप cell reference दूसरी वर्कबुक से उठाते हैं तो डॉलर साइन ऑटोमेटिकली लग जाते हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। आप इसको ज़रूर अप्लाई करिए, इससे आप एडवांस पार्ट जो Excel का है बहुत ईजिली कर पाएंगे। और अगर आप अपने एम्प्लॉयज़ या कलीग की Excel नॉलेज को इम्प्रूव करने के लिए सेशन करवाना चाहते हैं तो नीचे स्क्रीन पे आते हुए नंबर पर तुरंत कॉल करिए। इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। टेक केयर दोस्तों, बाय बाय।